नेपाल में शुक्रवार की देर रात धरती अचानक कांप उठी और भूकंप से चारों ओर हाहाकार मच गया। नेपाल में शुक्रवार रात 6.4 तीव्रता का जोरदार भूकंप आया, जिसके झटके राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र सहित उत्तर भारत के कई हिस्सों में महसूस किए गए। उत्तर पश्चिमी नेपाल के जिलों में जोरदार भूकंप से मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और अब तक इस तबाही में एक सौ चौवन लोगों की मौत हो चुकी है और 140 से अधिक लोग घायल हो चुके हैं, जबकि बचाव दल पहाड़ी गांवों में रेस्क्यू ऑपरेशन चला रहा है। और इतना ही नहीं, बताया ये भी जा रहा है कि कई इमारतें भी बुरी तरह से ढह चुकी हैं और इस मलबे में सैकड़ों लोग भी दबे हो सकते हैं। इस भूकंप से जाजरकोट और रुकुम में बड़ी तबाही मची है। नेपाल में आई भूकंप की तबाही पर खुद प्रधानमंत्री नजर बनाकर रखे हुए हैं। पीएमओ ने ट्वीट किया कि प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल ने शुक्रवार रात ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पर जाजरकोट के रामीडांडा में भूकंप से हुई मानवीय और भौतिक क्षति पर गहरा दुख व्यक्त किया और सभी तीन सुरक्षा एजेंसियों को तत्काल बचाव और राहत के लिए तैनात कर दिया गया। आपको बता दें कि नेपाल में भूकंप से मरने वालों का आंकड़ा अभी और बढ़ सकता है। भूकंप की तबाही में फंसे लोगों को अब एयरलिफ्ट करने की भी तैयारियां की जा रही हैं। भूकंप का असर भारत में भी देखने को मिला। दिल्ली एनसीआर के अलावा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और बिहार की राजधानी पटना में भी भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। हालांकि भारत में किसी तरह के जान माल की नुकसान की अभी कोई खबर नहीं आई है।
लक्ष्मी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल 24 घंटे इमरजेंसी की सुविधा, कंप्लीट हेल्थ चेकअप की सुविधा, डायलिसिस, अल्ट्रासाउंड एवं दूरबीन द्वारा सभी प्रकार के छोटे बड़े ऑपरेशन, गुर्दा रोग, हृदय रोग का विशेषज्ञ डॉक्टर्स द्वारा इलाज किया जाता है। स्त्री रोग विशेषज्ञ। हमारा पता है गंगानगर, बुलंदशहर।